वेलकम बैक तो ब्रेंड लाइफ इंडिया और आज की शो में हम बात करने वाले हैं हिंदुस्तान मोटर की कॉंटैसा की ये कॉंटैसा कोई पैट्रोल वर्जन कॉंटैसा नहीं होने वाली ये एक एवी कॉंसेप्ट कार है अपनी लास्ट वीडियो में मैंने आपके साथ शेयर किया था की हिंदुस्तान मोटर को खरीद लिया है यॉरप बेस्ट प्याजियो कंपनी ने एंड दे वोंट तो कम बैक इन इंडियन मार्केट विद पॉंटैसा एवी एंड अमबैसडर एवी मैंने पहले से एक वीडियो बनाई है जो कि मैं डिस्क्रिप्चन में डाल दूँगा उसका लिंक और आप उसे एंड स्क्रीन पे भी देख सकते हैं जब यह वीडियो एंड होगा तो यह एक प्रॉपर इंडियन मसल कार थी जिसको आप कंप्यार कर सकते हैं मस्टैंग से क्योंकि मस्टैंग का जो क्रेज यूएस में है सेम क्रेज इंडिया में भी देखा जाता था ओन टैसा के लिए इसका प्रड़क्शन स्टार्ट हुआ था 1984 में और यह कंपनी ने इसका प्रड़क्शन 18 साल तक कंटीनी रखा था यह कंप्लीटली मेड इन इंडिया कार थी और इसे एक बॉस कार की तरह देखा जाता था जैसकि कोई बुलेट चलाता था उस टेम पर तो उसे एक अलग नजरी से देखा जाता था वैसे ही कॉंटैस चलाते थे वह एक अलग तरह के लोग हुआ करते थे एक अलग इलीट ग्रूप के लोग हुआ माने जाते थे कोचीन बेस्ट प्रड़क्शन फर्म माइटी सी ने इस एवी बेस्ट हुंदुस्तान कोंटैसा को डिजाइन किया है यह एक स्टर्णिंग लुक के साथ आती है हम की बैजिंग है हिंदुस्तान मोटर की बैजिंग है इसके फ्रंट बॉनट पे और उसके साइड में जो बंपर है उसके थोड़े से रिजिस आपको दिखाई देंगे जो कि बहुत ही अच्छे लग रहे हैं इसको एक बॉक्सी सिडैन का लुक दिया गया है यह काफी फाइफ दोर्स में आने वाला बदन प्रोटोटाइप में सिर्फ थ्री दोर्स ही दिखाए गए हैं इसको मिलता है स्लोपिंग रूफ और एक बहुत बड़ा एलिडी टेल बार मिलता है एड़ दो पैक जो कि आजकल ट्रेंड सेटर बन चुका है इन एवरी इवी कार इस कार को मिलता है 10-spoke alloy wheel and along with that अगर आपने ध्यान दिया होगा तो इसमें handlebar physically कोई door handle नहीं है वो inserted है उसको press करना पड़ता है तब वो बहार आते हैं तो यह एक unique feature इसमें दिया गया है I'm not sure production version में वो feature inbuild किया जाएगा कि नहीं जाएगा बदन हाँ अभी तो बहुत stunning लग रहे हैं बहुत जल्द आपको इवी वर्जन ऑफ ambassador and Contessa Indian market और Indian roads पर दोड़ती होई नज़रा सकती है तो डोंट गेट excited see you again